दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने channel power of my intraday में। दोस्तों चर्चा करते हैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में मंडे को क्या हो सकता है। दोस्तों मैं दो दिन से वीडियो नहीं बना पाया, उसका रीज़न ये था कि एक दिन तो हमारे दोनों बैच के स्टूडेंट्स की क्लास थी शाम के टाइम, और दूसरे दिन <laughs> मुझे ये लगा कि आज फ्राई फ्राइडे है और कल सैटरडे है, तो मुझको थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था डेट के बारे में। हमेशा नहीं होता है लेकिन ऐसा कभी-कभी हो जाता है, तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया। हाँ, आज बात करते हैं हम लोग कि क्या किया जा सकता है मार्केट में मंडे को। देखिए फ्राइडे को क्या हुआ, मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर गया है। फ्राइडे को मार्केट बहुत तेज़ी से ऊपर गया है। आप देख सकते हो इतनी बड़ी तेज़ी मार्केट में रोज नहीं आती, इतनी बड़ी तेज़ी <coughs> मार्केट में रोज नहीं आती। ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश करिए। लेकिन आप चाहते तो इस तेजी को कैप्चर कर सकते थे। क्या हुआ, MARKET GAPUP ओपन हुआ, ये गैप अप मार्केट ओपन हुआ। यहां से मैं आपको क्या बोलता हूं, पहले पंद्रह मिनट की कैंडल इंपॉर्टेंट है। इस कैंडल के बाद क्या कोई एक कैंडल बता दो आप, पहली कैंडल, दूसरी कैंडल, तीसरी कैंडल, चौथी कैंडल, पांचवी कैंडल, छठवीं कैंडल, सातवीं कैंडल, आठवीं कैंडल, नौवीं कैंडल, यानी <coughs> सॉरी नौ कैंडल का मतलब समझते हो, पंद्रह मिनट की नौ कैंडल, यानी कि 135 मिनट्स, 135 मिनट्स मार्केट ने ऐसा कोई सिग्नल नहीं दिया कि आप निफ्टी को सेल कर सकें। बताइए आप, पिछली नौ कैंडल में पंद्रह मिनट की किसी भी कैंडल ने अपनी प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया। देखिए इस कैंडल ने इसका लो ब्रेक नहीं किया, इस कैंडल ने इसका लो ब्रेक नहीं किया, इस कैंडल ने, इस वाली कैंडल ने, इस कैंडल ने, इस कैंडल ने, किसी भी कैंडल ने अपनी प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक नहीं किया। अब आप ही बताइए, लोग कहते हैं कि सर कैसे मार्केट को रीड करें, कैसे कैंडल को समझें। बताइए क्या कैंडल समझना मुश्किल है? इस कैंडल तक कहीं पर भी मार्केट में सेल का सिग्नल नहीं था, केवल क्या था, बाई था। यहां मार्केट किस, किस रेट के आसपास था? पंद्रह हजार के भी नीचे था। और यहां मार्केट कहां आ गया? लगभग लगभग पंद्रह हजार एक सौ बीस पच्चीस के आसपास मार्केट आ गया। एक सौ पच्चीस पॉइंट की रैली, एक सौ पच्चीस पॉइंट की रैली, किसी भी कैंडल के हाई के ऊपर आप एंट्री करते, आप इस एक सौ पच्चीस में से कम से कम पचास पॉइंट कैप्चर कर सकते थे, पचास पॉइंट कैप्चर कर सकते थे। और निफ्टी का एक लॉट सेवेंटी फाइव का होता है, अगर आप इसमें से पचास पॉइंट, सिर्फ एक लॉट की बात कर रहे हैं, थ्री सेवन फाइव जीरो रुपीज आप इजीली बना सकते थे, जो मैं आपको रोज सिखाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों मार्केट में सीख जाओगे ना, आपको किसी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको रोज सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि आगे मैं खुद अपनी ट्रेडिंग में बिजी होने वाला हूं, क्योंकि मेरा टारगेट बहुत बड़ा है। और जब टारगेट बड़ा होता है और आप बड़े कैपिटल में ट्रेड करोगे या बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड करोगे तो आपके पास कुछ और देखने का, समझने का समय नहीं रहता है। इसलिए मैं चाह रहा हूं कि मैं आगे चलकर बड़ी क्वांटिटी में ट्रेड करूं या आप लोगों को अभी सिखा दूं। अगर आप लोग अभी सीख लेंगे ना तो ये चीज़ें आपके काम आने वाली हैं। तो इस चीज़ को आप समझने की कोशिश करिए। पहला सिग्नल, इस कैंडल ने इस ग्रीन का लो ब्रेक किया, यहाँ पे आप सेल करते, यहाँ पर आप सेल करते, ये लो मारा है इसने। जरा मैं आपको दिखा दूं कहाँ पर सेल होता। ये देखिए, इस रेड कैंडल के नीचे आपको पहला सेल मिला। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस रेड कैंडल का लो कितना है। इस रेड कैंडल का लो है वन फाइव जीरो नाइन एट और इसने लो लगाया है वन फाइव जीरो सेवन सिक्स। आपको बड़े आराम से ट्वेंटी टू पॉइंट्स मिल सकते थे। कोई बात नहीं, एक चीज़ और सिखा देता हूँ आपको। जब भी मार्केट इस तरह से मूव करता है, जब भी मार्केट इस तरह से मूव करता है, ये मूव हुआ, ये मूव हुआ, इसके बाद क्या हो रहा है, ऊपर की तरफ मूव किया। अगर आप लोग हमारी सीरीज लगातार देख रहे हैं तो मैंने आपको सिखाया है, मैंने आपको क्या सिखाया, ये ये क्या है? पोल एंड फ्लैग है। जितना बड़ा मूवमेंट ये वाला था, अगर ये इसको ब्रेक करता है, इतना ही मूवमेंट आपको ऊपर की तरफ मिलने वाला है, जितना ये फ्लैग का पोल है, है कि नहीं? अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर सिर्फ एक लॉट बाई कर लेता 15,100 पे, ये 15,200 तक गया, क्या 100 पॉइंट आपको मिलते? मिलते कि नहीं मिलते? केवल एक कैंडल का स्टॉप लॉस और लगातार। लेकिन इतने अच्छे मूवमेंट के बाद, हाई ब्रेक करने के बाद भी मैं क्या आपको बताने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनो। ये जो तेजी है ना, ये क्या है? तेजी। ये तेजी कम से कम एक दो दिन तक टिकाऊ, समझते हो ये वर्ड <laughs> हमारे यहाँ बोला जाता है, ये टिकाऊ नहीं है, ये टिकाऊ नहीं है। इस तरह से मार्केट ऊपर नहीं जाता। और दिन होते कोई तो मैं आपसे कह देता कि मार्केट में कल के दिन एक बड़ी तेजी आएगी। बहुत सारे लोग मैसेज मुझको कर रहे हैं WhatsApp पे, कहते हैं सर मैं कॉल बाई करके गया हूं। लोग कहते हैं सर मैं फ्यूचर बाई करके गया हूं। कोई फ्यूचर बाई करके गया है, कोई कॉल बाई करके गया है। दोस्तों अगर आपको नहीं पता है तो मेरा पिछला वीडियो उठा के देख लीजिए, मेरा पिछला इसी सीरीज का वीडियो उठा के देख लीजिए। हमने कहा था कि मार्केट को कहीं जाना है, यहां से मार्केट इसको अगर ब्रेक कर देता है तो भी मार्केट लौट के नीचे आएगा। आप बताओ यहां से लेके यहां तक मूव करने के बाद क्या थकान नहीं आएगी? आप बताओ थकान नहीं आएगी? आपसे कहा जाए कि आपको 10 किलोमीटर पैदल जाना है, आपसे कहा जाए कि आपको 10 किलोमीटर पैदल जाना है, ठीक है, यानी कि 10 किलोमीटर का रास्ता आपको तय करना है और आप खड़े हो यहां पर, आपको यहां से 10 किलोमीटर का रास्ता तय करना है। यानी लोग क्या, जैसा आप लोग सोच रहे हैं या सुन रहे हैं, मार्केट क्या है, अपना हाई ब्रेक करके, और ये मार्केट आ, मेरे पास मैसेज आ रहा है कि ये मार्केट 17,000 जाने वाला है। <clears throat> मैं भी कह रहा हूं कि ये मार्केट 17,000 जाने वाला है, लेकिन अगर मार्केट यहां से चल के यहां पहुंचा है और इसके आगे का 10 किलोमीटर का सफर तय करना है, तो यहां उसको थकना पड़, थकने के बाद रुकना पड़ेगा कि नहीं रुकना पड़ेगा? अगर मार्केट यहां खड़ा होता और कहा जाता कि भाई 10 किलोमीटर जाना है, मैं कह देता यस, मार्केट 10 किलोमीटर आगे जाने के लिए तैयार है। आप बताइए 14,900 से 15,200 एक ट्रेडिंग सेशन में मार्केट चला गया।
क्या आपको लगता है कि 300, 250, 300 पॉइंट की रैली के बाद मार्केट और ऊपर कल चला जाएगा, यानी मंडे को चला जाएगा? <clears throat> नहीं दोस्तों, यही छोटी-छोटी गलतियां हैं जो लोग करते हैं। लेकिन मैं मार्केट सुप्रीम है, जा भी सकता है, लेकिन मैं आज के दिन इस मार्केट में मंडे के लिए पैसा नहीं लगाने वाला कि मार्केट ऊपर जाएगा। आप इस चीज़ को भी देख रहे होंगे, मार्केट ने अपना जो हाई बनाया था, इस हाई को पहले इस हाई को ब्रेक किया मार्केट ने, ये देखिए, पहले इस हाई को ब्रेक किया, फिर इस हाई को ब्रेक किया और फिर इस हाई को ब्रेक कर दिया। कहाँ से? यहाँ से। इस हाई को ब्रेक करना आसान था, इस हाई को ब्रेक कर दिया। उसके बाद मार्केट क्या हुआ, नीचे आया। आया मार्केट कहाँ तक आता है? अपने पिछले रेजिस्टेंस तक आता है। आया कि नहीं आया? ये इसका पिछला रेजिस्टेंस था, मार्केट ने इसको तोड़ा, यहाँ पर आके इसने सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेने के बाद एक ही दिन में इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। चार रेजिस्टेंस को ब्रेक करके मार्केट यहाँ पे आके खड़ा हो गया। बताइए आप, अब इसके बाद ये आगे कहाँ तक जाएगा? जाएगा, लेकिन उसके लिए इसको क्या करना पड़ेगा? <clears throat> समझिए क्या होने वाला है कल। हो कुछ भी सकता है, लेकिन हम लोग मार्केट को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। सबसे पहला, सबसे पहला टारगेट कल मार्केट अगर गैप अप खुलता है, अगर मार्केट यहां कहीं खुलता है गैप अप, तो मार्केट कहां वापस लौट के आएगा? डेफिनेटली पहली दूसरी कैंडल में ही मार्केट यहां से यहां वापस आएगा, यहां थोड़ी देर स्टे करेगा और फिर मार्केट ऊपर जाएगा, राइट। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, अगर मार्केट फ्लैट खुलता है और एक पंद्रह मिनट तक मार्केट यहां रुका रहता है, तो मार्केट कहां आएगा? मार्केट इस जगह वापस लौट के आएगा, इस जगह आएगा मार्केट, यहां पे थोड़ी देर स्टे करेगा, फिर ऊपर जाएगा। और हो सकता है कि मार्केट यहां तक भी आए और यहां से सपोर्ट लेकर वापस जाए। तो पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट। अगली संभावना क्या बन रही है मार्केट की, उसको समझिए। मार्केट में मैंने कहा गैप अप खुलेगा, तुरंत सेलिंग आएगी, यहां तक तुरंत सेलिंग आएगी। फ्लैट खुलेगा तब भी इसमें सेलिंग आएगी, कहां तक? यहां तक सेलिंग आएगी। लेकिन लोगों का अनुमान जो है, हर व्यक्ति अपने हिसाब से प्रिडिक्ट करता है, मैं अपने हिसाब से प्रिडिक्ट कर रहा हूं। मुझे लग रहा है कि मार्केट जो है ना तो फ्लैट ओपन होगा और ना ही गैप अप ओपन होगा। मुझे लग रहा है मार्केट GAPDOWN ओपन होगा, यहाँ कहीं मार्केट ओपन होगा, यहाँ या यहाँ।
मैं आपको कितने पॉइंट नीचे बता रहा हूं, इस चीज को समझने की कोशिश करिए। कम से कम 70 पॉइंट, 70 पॉइंट डाउन, मिनिमम 70 पॉइंट डाउन खुलेगा। और यहां से इसमें फिर से मूवमेंट आ सकता है ऊपर की तरफ, यहां पर फिर से मूवमेंट आ सकता है ऊपर की तरफ। लेकिन अगर मार्केट 70 पॉइंट की जगह इस लो को ब्रेक कर दिया, देखिए market swing high swing low बनाता हुआ ऊपर जाता है, अगर मार्केट ने इस लो को ब्रेक कर दिया, ये है करीब करीब का लेवल 15090, ये इस लेवल को ब्रेक कर दिया तो क्या होगा? मैं आपसे पूछता हूं क्या होगा? आप बताइए क्या होगा? नहीं पता? मैं बताता हूं क्या होगा। यहां पे जो लोगों ने बाइंग बनाई थी और ये 100 पॉइंट कैप्चर किए थे, मार्केट टॉप पे जाके बंद हुआ, ये डेफिनेटली अपनी पोजीशन लेकर गए होंगे। कुछ लोग, जैसा कि मेरे पास मैसेजेस लगातार आ रहा है कि सर मैंने कॉल बाई की है, मैंने एक फ्यूचर बाई किया है, वो भी ये लेकर गए होंगे। और सोचिए खुलते ही साथ 100 पॉइंट मार्केट अगर नीचे खुल गया तो क्या होगा? इनके अंदर एक डर पैदा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 100 पॉइंट का मतलब एक लॉट 75 का होता है, खुलते ही साथ साढ़े सात हजार का लॉस, खुलते ही साथ साढ़े सात हजार का लॉस। जिसने कॉल लिया है उनको भी लॉस, जिनने यहां पर बाई किया था उनका प्रॉफिट खत्म। ऐसी कंडीशन में क्या पैदा होता है? डर का माहौल होता है, डर का माहौल पैदा होता है, ठीक है, डर का माहौल पैदा होता है। और जब डर का माहौल पैदा होता है तो क्या आती है? शार्प सेलिंग, शार्प सेलिंग आती है। तो जैसे ही मार्केट नीचे खुलेगा ये मार्केट और नीचे जाएगा। कहां तक आ सकता है ये टारगेट? पंद्रह जीरो पचास, नोट करके रख लीजिए, फिर बताइएगा हमको मंडे को। पंद्रह जीरो पचास पहला टारगेट, दूसरा टारगेट पंद्रह हजार, और शार्प सेलिंग आई तो दोबारा मार्केट आ जाएगा चौदह नौ सौ पे। क्योंकि मार्केट को अगर ऊपर जाना है ना तो मार्केट हमेशा ऐसे ऊपर जाता है, ऐसे ऐसे ऊपर जाता है, ऐसे ऊपर नहीं जाता है, ठीक है। लेकिन गिरता कैसे है? ऐसे। कहावत है कि मार्केट जब ऊपर जाता है तो स्टेप बाय स्टेप ऊपर जाता है, सीढ़ी दर सीढ़ी धीरे धीरे चढ़ के ऊपर जाता है, और जब नीचे आता है तो लिफ्ट में आता है, सीधा नीचे ऊपर से। तो ये बात आपके दिमाग में रहनी चाहिए। गिरता है तो तेजी से गिरता है, चढ़ता है तो धीरे धीरे चढ़ता है। तो ये मार्केट जो गया है वो इतना तेज गया है, एक ही दिन में 300 पॉइंट निफ्टी में और 1400 पॉइंट बैंक निफ्टी में मूवमेंट बड़ी बात होती है। तो ऐसा मुझे लगता है, हो सकता है कि मंडे को मैं रॉन्ग हो जाऊं और मार्केट ऊपर चला जाए।
हो सकता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। मैं सिर्फ इतना आपको बता रहा हूं। तो आपको करना क्या है, मार्केट फ्लैट ओपन हो, अगर गैप अप ओपन हो जाता है तो बहुत ही बढ़िया। गैप अप ओपन हो जाता है तो आप सीधे उसको सेल कर सकते हो। एक पंद्रह मिनट की कैंडल के लो पे सेल करोगे, हाई का स्टॉप लॉस लगाओगे। फ्लैट ओपन हो जाता है और थोड़ी देर यहाँ पर बिताता है और बिताने के बाद अगर वापस नीचे चलना शुरू करता है तो आप यहाँ पर सेल कर सकते हो। आपका टारगेट ये वाला रहेगा, सौ पॉइंट का टारगेट तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। मार्केट यहीं ओपन हो जाता है तो आप वेट करिए। क्या करिए? वेट करिए। क्यों वेट करिए? जो लोग इस रैली को मिस कर गए, जो लोग इस रैली को मिस कर गए, वो बायर यहाँ पे मार्केट अगर खुलता है तो बाई करने के लिए आएंगे, बाई करने के लिए आएंगे, मार्केट ऊपर जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे फिर से सेलिंग आई तो मार्केट फिर से यहाँ पर नीचे जा सकता है। तो जो बायर्स आएंगे ये बायर्स ट्रैप हो जाएंगे। आपको इस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके मार्केट में नीचे की तरफ आप बैठ सकते हो। ठीक है, तो किस तरह से आपको कामकाज करना है ये आपको मैंने बता दिया। चलिए बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेते हैं। सेम चार्ट बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी ने भी क्या किया, इस हाई को ब्रेक किया है। यहाँ पे थोड़ी देर स्ट्रगल किया, स्ट्रगल करने के बाद मार्केट में एक बड़ा मूव आ गया। यहाँ से थर्टी फोर थाउजेंड से सीधा thirty four thousand eight hundred तक चला गया मार्केट। आठ सौ पॉइंट, आठ सौ पॉइंट की रैली कितनी कैंडल में, one two three four five six, पंद्रह पंद्रह मिनट की कैंडल है। नाइन्टी मिनट में, नाइन्टी मिनट में कहाँ चला गया मार्केट, एट हंड्रेड पॉइंट का मूवमेंट। ये तेजी कैसी लगती है आपको? होनी चाहिए थी। अगर इस तेजी को होना ही था, पहले दो सौ पॉइंट जाता, पचास पॉइंट नीचे आता, फिर दो सौ पॉइंट जाता, फिर पचास पॉइंट नीचे आता, फिर दो सौ पॉइंट जाता, फिर पचास पॉइंट, इस तरह जाता। तो इसमें क्या होता, हर जगह बायर्स की एंट्री होती। यहाँ से जो मार्केट गया है ना, इसमें कोई भी बायर्स अपनी पोजीशन बना नहीं पाया है। कुछ लोगों ने जरूर इसके हाई के ब्रेक होने पे पोजीशन बनाई होगी, लेकिन वो यहाँ निकल गया होगा, यहाँ निकल गया होगा, कोई लास्ट तक रुका नहीं होगा। तो मार्केट को अल्टीमेटली कहाँ आना चाहिए, नीचे आना चाहिए। इसमें भी मैं आपको बता दूं, मार्केट में अगर कल गैप अप किसी कारण से गैप अप ओपन हो जाता है, पहली कैंडल से ही सिर्फ और सिर्फ सेलिंग बनेगी। मार्केट का पहला टारगेट, मार्केट का सॉरी मार्केट का दूसरा टारगेट, ठीक है, मार्केट का तीसरा टारगेट, मार्केट का चौथा टारगेट कहां से? यहां से या यहां से। यहां से ये पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट, चौथा टारगेट। अब सावधान रहने की जरूरत आपको कहां पर है? अगर MARKET GAPUP होता है तो यहां पे पेशेंस आपको दिखाना पड़ेगा। पहले यहां पर कैंडल का फॉर्मेशन देखना है। अगर मार्केट यहां पर इस तरह से कंसोलिडेट करता हुआ नीचे आता है, आप जितनी क्वांटिटी में ट्रेड करते हैं उससे डबल क्वांटिटी में आप सेल कर सकते हो इस टारगेट के लिए। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पर रुकने के बाद ऊपर जाता है तो केवल इतने ही पॉइंट का तो आपका स्टॉप लॉस लगेगा। यहाँ से आप बाई करिए जहाँ पर ओपन हुआ है उस टारगेट के लिए। मार्केट नीचे आता है, यहाँ पे फिर थोड़ा समय बिताएगा, यहाँ से फिर चेक करेंगे कि ऊपर जाता है कि नीचे, यहाँ पर आपकी एंट्री होना चाहिए। उसके बाद मार्केट यहाँ पर समय बिता सकता है ये, और मार्केट लास्ट में यहाँ पे समय बिता सकता है। तो ये चारों पॉइंट पे मार्केट को समय बिताना चाहिए। लेकिन जब सेलिंग होती है तो फास्ट होती है, तो आप सेल करके बैठिए, यहाँ पे आपको निकलने का मौका मिलता है तो एक बार अवश्य निकलिए, उसके बाद ही आप जाएंगे। तो कल क्या करना है आपको, कहाँ से आपको बाई करना है, इस पॉइंट से बाई कर सकते हैं, इस पॉइंट से बाई कर सकते हैं, इस पॉइंट से बाई कर सकते हैं, इस पॉइंट से बाई कर सकते हैं। यहाँ से सेलिंग होगी, यहाँ से सेलिंग होगी, यहाँ से सेलिंग होगी, सेलिंग होगी, सेलिंग होगी। केवल क्या देखना है आपको, कैंडल जो 15 मिनट की बन रही है वो बुलिश बन रही है कि बियरिश बन रही है। बिल्कुल सिंपल तरीका। चलिए आगे चलते हैं, आप लोगों को <clears throat> crude की बात कर लेते हैं। देखिए क्रूड में एक डबल बॉटम बना है। डबल बॉटम क्या, मल्टीपल बॉटम बन गया है। आप अगर गौर करेंगे तो क्रूड में यहां पर देखिए आप, ये पॉइंट डबल बॉटम बना के मार्केट ऊपर गया है। ठीक है, आपको मैंने कहा था कि इसको मार्क करिए, ये देखिए क्या है, एम, यहाँ पे सेलिंग आई, यहाँ तक आई। अब मार्केट ने क्या किया, ये जहां पर इस मार्केट ने कंसोलिडेट किया था इसको ब्रेक करके ऊपर निकल गया, इस पॉइंट के भी ऊपर निकल गया। अब इसका हर्डल केवल क्या है, ये वाला पॉइंट ध्यान रखिएगा। मंडे को <coughs> मंडे को अगर ये पॉइंट ब्रेक करता है तो इसका अगला टारगेट सीधा ये है, मतलब लगभग लगभग पच्चीस, चालीस से पचास पॉइंट का टारगेट, चालीस से पचास पॉइंट का टारगेट, क्योंकि ये जो है यहाँ पर भी एक सपोर्ट है। तो अगर मार्केट रुकेगा इस पॉइंट के बाद तो यहीं आके रुकेगा, इसके पहले रुकने वाला नहीं है। इसके बाद इसने यहाँ पर जिस इस पॉइंट को यहाँ पे ब्रेकआउट किया था, तो ये पॉइंट जो है आपका अगला ये लगभग लगभग सैंतालीस सौ पचास के बाद सीधा अड़तालीस सौ रुपये तक का टारगेट है, अड़तालीस सौ बीस रुपये का टारगेट है और उसके बाद मार्केट इस हाई को टच करने आएगा। तो अगर कल मार्केट कहाँ खुलता है, फ्लैट खुलता है, तो आप वेट करिए इस पॉइंट के ब्रेक होने का। इसके बाद पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, तीसरा टारगेट, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मार्केट कंसोलिडेट करता है, देखिए मार्केट में क्या हो सकता है। मार्केट में ये जो हम आपको बता रहे हैं लेवल, मार्केट क्या कर सकता है, फ्लैट भी खुल सकता है और इस लेवल पर भी खुल सकता है। यहाँ खुलेगा तो पहले नीचे आएगा, अगर नीचे नहीं आता है, यहाँ पर ये कंसोलिडेट करता है तो बहुत बड़ी प्रबल संभावना है कि मार्केट इसको ब्रेक कर जाएगा। तो जो टारगेट मैंने आपको आगे के बताए हैं उन टारगेट के लिए आप जा सकते हैं। अगर मार्केट इस, इस पॉइंट के नीचे जाता है, इस पॉइंट के नीचे जाता है, तो आपको अगेन पैंतालीस सौ साठ सत्तर के लेवल देखने को मिलेंगे। यानी नीचे की साइड भी आपको 50 पॉइंट, ऊपर की साइड भी आपको 50 पॉइंट का टारगेट मिल सकता है। तो ये हो गई क्रूड ऑयल की बात। अब बात करते हैं COPPER की। वेरी गुड। देखिए COPPER में याद होगा जो लोग हमारा वीडियो लगातार देख रहे हैं, मैंने ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन और एक ट्रेंड लाइन बताई थी जब मार्केट यहाँ था 780-90 के आसपास था। ये उसी दिन की बनी है क्योंकि मैंने उस दिन के बाद वीडियो बनाया नहीं है, आज मैंने इसको खोला है। आप देखिए जरा क्या बोला था मैंने, स्पष्ट रूप से इस ट्रेंड लाइन के नीचे हमने कहा था मार्केट में एक शार्प फॉल आएगा जो इस लो तक जाएगा, यहाँ तक आया इस लो तक, और उसके बाद इसने इसको ब्रेक किया। देखिए हमेशा अगर आप चूक गए हो तो मार्केट उसको रिटेस्ट करने जरूर आता है। देखिए उसके बाद लोअर लो लोअर लो बनाता हुआ मार्केट कहाँ आ गया, नीचे आ गया। लोअर लो लोअर लो बनाता हुआ मार्केट नीचे आ गया। तो आप लोगों ने अगर वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देखिए मैंने ये प्रेडिक्ट किया था कि नहीं किया था। ये लेवल है 780 का, 780 से मार्केट 740 तक आ गया। 40 पॉइंट, 40 पॉइंट। अगर कोई मेरे वीडियो लगातार देख रहा है, इस सीरीज को फॉलो कर रहा है, 40 पॉइंट COPPER में बहुत होते हैं। एक पे आपको 2500 रुपये मिलते हैं एक लॉट पे, तो ये कितना हो गया, 1 लाख रुपए हो गया कि नहीं हो गया। 1 लाख रुपए का मूवमेंट आप कैप्चर कर सकते थे अगर आपने मेरी सलाह को लिया होता। खैर ये तो मैं रोज कहता रहता हूँ, आप लोग कितना उसको देखते हैं, इस चीज़ को आपको समझना होगा। तो ये COPPER की बात हो गई। अब COPPER में स्थिति क्या है, अब COPPER में स्थिति क्या है, देखिए मार्केट में ये चीज़ निकल गई है, मैं इसको हटा देता हूँ, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, ये हो चुका है।
ये भी हटा देता हूँ, ये भी हो गया है। अब मार्केट में जो अगला सपोर्ट है वो मार्केट में अगला सपोर्ट ये वाला है। मार्केट बिल्कुल इसके आसपास है। हो सकता है कि कल ये मार्केट जो है यहाँ से थोड़ा सा नीचे आए और यहाँ पे सपोर्ट ले या यहाँ से सपोर्ट लेके ये वापस जा सकता है। ठीक है, अगर इस लाइन को ब्रेक करता है अगला टारगेट आपको ये वाला लेना है, ये अगला टारगेट। और अगर ऊपर की तरफ जाता है तो ये 733 से अगेन मार्केट 745 तक जा सकता है, यानी लगभग लगभग बारह रुपये का मूवमेंट ऊपर की साइड और नीचे की साइड भी बारह रुपये का मूवमेंट मिल सकता है। तो ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस लाइन को नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो आपको सेल करना है, यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर जाता है तो आपको बाई करना है। सिंपल। COPPER में नेचुरल गैस की बात करते हैं, वेरी गुड। नेचुरल गैस में भी देखिए, आप लोगों को याद होगा, नहीं याद है तो वीडियो ओपन करके देख लीजिए। जब मेरे पास लोगों का फ़ोन आया था कि सर ये COPPER ने अपना हाई ब्रेक कर दिया है और COPPER इस जगह था, तो मैंने कहा था कि इस जगह लौट कर वापस आएगा और अगर इसको ब्रेक कर दिया तो इसका लो यहीं बनता है। देखिए मार्केट यहीं आके खड़ा है, खड़ा है कि नहीं? तो आज सैटरडे है, कल संडे है, आप लोग मेरी सीरीज़ के पहले के वीडियो देख लीजिए कि मैंने आप लोगों को क्या समझाया है। अगर आप समझ जाएंगे तो आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया रहेगा। मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ और उस चीज़ को आप समझने की कोशिश करिएगा। उम्मीद है आप समझेंगे। देखिए ये इसने लो बनाया था यहाँ पे, मार्केट इसी पॉइंट के आसपास है। इसका अगला लेवल ये है, अगर ये 208 को तोड़ देता है तो इसका अगला लेवल 200 रुपये है, दो सौ एक रुपये सत्तर पैसे। अभी मार्केट क्या कर सकता है? मार्केट यहाँ से नेचुरल गैस यहाँ से यहाँ तक का सफ़र तय कर चुकी है। हो सकता है कि मार्केट थोड़ी देर इसी रेंज में कंसोलिडेट करे और ये बहुत अच्छा है। अगर इस रेंज में कंसोलिडेट करता है मार्केट और इसके लो के नीचे निकलता है तो आपको शार्प फॉल देखने को मिलेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक। तो वेट करिए दो सौ बारह रुपये बीस पैसे के ब्रेक होने के। 212 के ब्रेक होते ही साथ आप सेल कर सकते हो। और यहाँ पे अगर ऊपर समय बिताता है तो बिताने दीजिए, ऊपर जाने के चांसेस कम लग रहे हैं, कोई न्यूज़ आ गई तो जा सकता है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आप लोगों को मेरी बात समझ में आ गई होगी। अगर समझ में आ गई है तो वीडियो को लाइक करिए और अपने ग्रुप में शेयर करिए। जितने ग्रुप आपके पास हैं, कम से कम और लोगों का भला तो हो। लोग पता नहीं कहाँ कहाँ टहलते रहते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि लोगों का भला हो और आपका लाइक मेरा हौसला बढ़ाएगा। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।